दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि vivo ke phone में ये notification method kya hota hai। आपको आपके फ़ोन में एक नोटिफिकेशन मेथड का ऑप्शन जो है वो मिल जाता है। अगर आपको नहीं पता कहाँ पे है तो चलिए हम बता देते हैं पहले ये होता कहाँ पर है। आप जब अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है, ये वाला डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको नया इंटरफेस मिलता है और यहाँ पर नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर आपको एक स्टेटस बार का ऑप्शन मिलता है। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको नोटिफिकेशन मेथड का एक ऑप्शन मिल जाता है। ये क्या होता है, यहाँ से आप जो है ये सेट कर सकते हैं। जैसे कि स्टेटस बार पे जो जब कोई भी नोटिफिकेशन आपके में आती है, जैसे यहाँ पे ऊपर आप देख सकते हैं व्हाट्सएप का आइकन बना हुआ है, ठीक है, मैसेज का एक आइकन बना हुआ है, ठीक है, तो ये स्टेटस बार पे पता चल रहा है, तो इसको आप यहाँ से बदल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप जब नोटिफिकेशन मेथड पे क्लिक करेंगे तो तीन ऑप्शंस आपको दिखा रहा है। आप चाहें तो नन पे क्लिक कर सकते हैं ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो आपको स्टेटस बार पर नहीं दिखेगा, ठीक है। इसके अलावा आपको एक ऑप्शन मिल जाता है नंबर्स का। आप इस पर जब क्लिक करेंगे तो आपको आइकन तो नहीं दिखाएगा कि किस ऐप की नोटिफिकेशन है, बट नंबर दिखा देगा कि हाँ यहाँ पे ये देखिए जैसे पाँच दिखा रहा है तो पाँच नोटिफिकेशंस हैं। और एक ऑप्शन होता है आइकन्स का, अगर आप ये सेलेक्ट रखेंगे तो जिस भी ऐप की नोटिफिकेशन होगी उसका आइकन भी आपको यहाँ पे ये इस टाइप से दिखाएगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस, ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।